Hello friends, welcome back to my channel. आज मैंने शेयर किया है डेढ़ मीटर फैब्रिक में से Ladies pent Trouser की कटिंग और स्टिचिंग, जो बिगिनर्स के लिए काफ़ी मैंने इजी तरह से इसे बनाया है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप इसकी मेज़रमेंट देख लेते हैं। इसकी मेज़रमेंट है मेरी, मैं इस मेज़रमेंट अपने हिसाब से रख रही हूँ। वेस्ट है फोर्टी इंचेस, इसे हम फोर से डिवाइड करेंगे, आएगा टेन और टेन पर और टू इंचेस ऐड करेंगे और इसकी लेंथ होगी थर्टी फोर इंचेस। इसी मेजरमेंट पे हम इसे कटिंग करेंगे। अब मैं आपको इस पेपर पीस पर इसकी मेजरमेंट बता देती हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आएगी। मान लीजिए ये हमारा फैब्रिक है जिसे हम बीच में से इस तरह से फोल्ड डालेंगे। डेढ़ मीटर फैब्रिक को इस तरह से फोल्ड डालेंगे और यहाँ पर होगी हमारी वेस्ट लाइन जो कि हम बारह इंचेस पर डालेंगे। और क्रॉच के लिए यहाँ पर मैं ग्यारह इंचेस एक लाइन लगाऊंगी। आगे से ऊपर से दो इंच का बेल्ट जोड़ेगा तो ये थर्टीन आएगा। और क्रच का निशान है थ्री इंचेस, कोच की चौड़ाई है थ्री इंचेस। फोर्टी इंचेस कमर के लिए हम थ्री इंचेस पर क्रॉच डालते हैं। अब ऊपर से सत्रह इंच पर यहाँ पर आएगा हमारा पोचे का निशान, तो एट इंचेस हम अपनी पोचे का चौड़ाई रखेंगे और इस पर और थ्री इंचेस लेंथ ऐड करेंगे मोड़ने के लिए, नीचे की मोड़ने के लिए। अब ऊपर से सत्रह इंच पर हमारा सॉरी अठारह इंच पर आएगा हमारा घुटने का निशान और इस तरह से हम इन दोनों पॉइंट्स को मिला देंगे। यहाँ पर फोर इंचेस हम सीधा रखेंगे। अब यहाँ से सत्रह इंचेस लंबी और सिर्फ एक इंच ही अंदर की तरफ करते हुए इस तरह से लाइन डालेंगे और ऊपर भी सेम इसी तरह से एक इंचेस अंदर की तरफ फाइव इंचेस लंबी एक लाइन डालेंगे। तो अब इसे हम कटिंग करेंगे। ये हमारा बैक पार्ट होगा, इसके बाद हम फ्रंट पीस की कटिंग करेंगे। तो इस पीस को कटिंग करने के बाद हम इसकी फ्रंट पीस को कटिंग करेंगे और ये हमारा बैक पार्ट है। आप बची हुई कपड़े पर हम इस तरह से बिठाएंगे। आगे से दो इंच देखिए इस तरह से बढ़ाकर रखेंगे, मतलब फ्रंट इंच को, फ्रंट के पीस को हम दो इंच या डेढ़ इंच कम रखेंगे। पहले हम सेम टू सेम इस तरह से मार्क कर लेंगे और कमर के हिस्से पर इस तरह से आगे की तरफ डेढ़ इंच डाउन रखेंगे और इसे कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से हमें फ्रंट और बैक के लिए फोर पीसेस मिल जाएगी और नीचे की इस हिस्से को हम स्टिचिंग के दौरान इस तरह से फोल्ड डालेंगे। अब हम फैब्रिक पर कटिंग करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले तो कपड़े को मैंने सेम टू सेम इस तरह से बिछा दिया है। अब यहाँ पर होगी, देखिए ये है खुला साइड और मेरी तरफ है बंद साइड।
अब यहाँ पर हम अपनी वेस्ट का पॉइंट डालेंगे। तो जैसा कि मैंने बता दिया है ट्वेल्व इंचेस है फोर्टी इंचेस कमर के लिए, तो यहाँ पर ट्वेल्व इंचेस पर मैं मार्क लगाऊंगी। और क्रॉच के लिए क्रॉच डालेंगे इलेवन इंचेस पर, इस तरह से एक सीधा लाइन डालेंगे और ऊपर से दो इंच का बेल्ट जोड़ेगा तो ये थर्टीन आ जाएगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि फोर्टीन इंचेस की कमर वेस्ट के लिए आपको थ्री इंचेस क्रॉच डालना है और अगर आपकी कमर थर्टी फोर, थर्टी एट या थर्टी सिक्स इंचेस है तो आप ढाई इंच पर भी डाल सकते हो। तो यहाँ पर थ्री इंचेस पर हम इस तरह से एक लाइन डालेंगे। आप ऊपर से इसकी लेंथ नापेंगे और लेंथ है हमारी थर्टी फोर इंचेस पर, यह इस तरह से मार्क डालेंगे और इसके नीचे थ्री इंच एक्स्ट्रा लेते हुए और एक मार्क लगाएंगे। और पोचे की चौड़ाई होगी एट इंचेस। यहाँ पर एट इंचेस पर एक सीधा लाइन डालेंगे और थ्री इंचेस नीचे और एक लाइन डालेंगे। और अब हम ऊपर से एटीन पर अपने घुटने के लिए निशान लगाएंगे। अब इस तरह की स्केल की मदद से इन सारे पॉइंट्स को मिलाएंगे। तो पहले हम यहाँ पर फोर इंचेस पर एक सीधा लाइन डालेंगे। इस तरह से इस एरिया को हम सीधा रखते हैं। तो यहाँ से सीधा लाइन डाल लेने के बाद इस स्केल की मदद से हम इन सारे पॉइंट्स को मिला देंगे। अब इस एरिया पर हम एक इंच अंदर की तरफ इस तरह से मार्क लगाएंगे और इसे सत्रह इंच तक इस तरह से एक लंबी सी लाइन डाल लेंगे। और ऊपर वेस्ट के हिस्से पर भी हम सेम एक इंच अंदर की तरफ मार्क डालेंगे और इसे सिर्फ फाइव इंचेस लंबी इस तरह से एक मार्क लंबी लाइन डालेंगे। अब इस पीस को यहाँ पर हम क्रोच के लिए शेप डालेंगे और इस पीस को कटिंग कर लेंगे। तो ये हमारा बैक पीस होगा। इसके बाद हम अपनी फ्रंट की पीस को कटिंग करेंगे।
तो बैक पार्ट की कटिंग हो जाने के बाद देखिए इस पीस को हम लेंगे और बची हुई फैब्रिक के ऊपर हम इस तरह से उल्टा करके इसे बिछाएंगे। तो जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हो मैंने किस तरह से इसे बिछाया है उल्टा करते हुए। इस तरह से हमारी काफ़ी फैब्रिक की बचत हो जाती है। इस तरह से बिछा देने पर डेढ़ मीटर फैब्रिक में से हमें थोड़ा और बच भी जाती है फैब्रिक। और इस पीस को हम इस तरह से बिछाएंगे ताकि बाहर की तरफ ये देखिए इस तरह से एक इंच कम रहे। और इसके बाद सेम टू सेम इसे मार्किंग करेंगे और वेस्ट लाइन को आगे की तरफ से हम, ये हमारा बैक पीस है और आप जो काटेगा ये हमारा फ्रंट पीस है। फ्रंट पीस को हम एक इंच कम रखेंगे और सेम टू सेम मार्किंग करने के बाद इसे कटिंग कर लेंगे। और फ्रंट पीस की कमर के हिस्से को हम इस तरह से आगे की तरफ से एक इंच डाउन रखेंगे। कटिंग हो जाने के बाद हम इन दोनों पीसेस की पहले क्रोच एरिया को स्टिच करके जॉइंट कर लेंगे। और क्रोच एरिया जॉइन हो जाने के बाद फ्रंट और बैक दोनों पीसेस को इस तरह से मिलाते हुए, अच्छे से मिलाते हुए हम पहले इसकी अंदर के हिस्से को जॉइन करेंगे। तो इसे अंदर के हिस्से को जॉइन करने के लिए हम इस तरह से मिलाएंगे और इसकी नीचे से स्टिच डालेंगे। इस तरह से मिला देने के बाद हम नीचे के हिस्से में से इस पर इन पर स्टिच डालेंगे।
जॉइन हो जाने के बाद पहले हम इसकी नीचे की फोल्डिंग डालेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हम इस जहाँ पर हमने फोल्डिंग के लिए मार्क लगाया था, एक्स्ट्रा जो हमने मार्क लगाया था, यहाँ पर इस तरह से इस पर एक छोटी सी काट्स लगाएंगे। अच्छे से दोनों पीसेस को इस तरह से मिला देने के बाद यहाँ पर एक छोटा सा काट्स लगाएंगे और आगे की प्रोसेस आपको वीडियो में दिखने को मिल जाएगा किस तरह से इसे फोल्ड डालेंगे और स्टिच करेंगे हम। तो यहाँ पर इस तरह से एक काट्स लगा देने के बाद इसकी राइट साइड पर हम पहले स्टिच डालेंगे। अभी देखिए यहाँ पर इस तरह से फोल्ड डालेंगे और इसे एक स्टिच हम राइट साइड पर फोल्ड करते हुए इस काट्स तक जहाँ पर हमने काट लगाया है वहाँ तक इस तरह से स्टिच डालेंगे, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हो। तो इसे इस तरह से स्टिच डाल लेने के बाद यहाँ पर हम इस तरह से एक काट्स लगाएंगे और इस हिस्से को हम सीधा कर लेंगे।
सीधा कर लेने के बाद इस फोल्डेड हिस्से को हम पहले स्टिच लगाएंगे या फिर हम अपनी हाथों से भी इसे तुरपाई कर सकते हैं। तो इस पर एक टॉप स्टिच हम डाल लेंगे। स्टिच लगा देने के बाद हम इन दोनों हिस्सों पर जहाँ पर हमने काट्स लगाया था वहीं पे से अच्छे से मिलाते हुए हम इसकी जॉइंट डाल लेंगे। तो इस तरह से हम अपनी दोनों पैरों को इस तरह से जॉइंट डाल लेंगे। और जॉइंट डाल लेने के बाद देखिए ये कितनी कितनी अच्छी फिनिशिंग के साथ इसकी नीचे की हिस्सा स्टिच हुआ है। अब इस पर हम बेल्ट डालेंगे। तो बेल्ट के लिए मैंने यहाँ पर बेल्ट के लिए मैंने फाइव इंचेस चौड़ी और इसकी कमर की जितने ही लंबी एक पीस लिया है मैंने। और इसे हम राइट से राइट मिलाते हुए पहले इसकी कमर के साथ इसे जॉइन कर लेंगे इस पीस को। इसके बाद हम इस पर इलास्टिक डालेंगे। बेल्ट जॉइन हो जाने के बाद मैंने ये इलास्टिक लिया है जिसकी लेंथ मैंने अपनी कमर से चार इंच कम रखा है। आप इस पर इस तरह से रखते हुए इसे इस पर स्टिच डालेंगे। तो सबसे पहले हम इलास्टिक को सबसे पहले हम अपनी इलास्टिक को इस तरह से जॉइन डालेंगे और इसके बाद अपनी कमर की बिल्कुल बीचों बीच रखते हुए इसे बेल्ट के साथ जॉइन करेंगे और इलास्टिक जिस तरह से खींचते हुए लगाया जाता है इस तरह से इस पर एक स्टिच डाल लेंगे।
तो इस तरह से इलास्टिक जॉइन हो जाने के बाद हम इसकी ऊपर की हिस्से को इस तरह से लेंगे और इसकी इसे हम इस तरह से अच्छे से फोल्ड डालते हुए फिर से हम इलास्टिक को खींचते हुए इस पर और एक स्टिच लगाएंगे, जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हो। इलास्टिक जॉइन हो जाने के बाद इसकी स्टिचिंग भी पूरी हो चुकी है और यह है इसका फाइनल लुक। तो वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मेरी वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर लेना और नए हो तो प्लीज़ मेरी चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।